बैदिक जोती सास्त्र में एक निश्ची तवधी पूरा करने के बाद सभी ग्रह एक रासी से निकल कर दूसरी रासी में प्रवेश करते हैं जोती सास्त्र में राहू ग्रह को सबसे सक्तिसादी ग्रह माना जाता है इसे छाया ग्रह के नाम से भी जाना जाता है राहू एक निशीत अधी पूरा करने के बाद अपना रासी परिवर्तन करते हैं हाला कि आपको बताते चले इस समय मेंद रासी में राहू विराजमान है अगले महिने राहू सनी के नच्छत्र उत्रा भाद्रपद में प्रवेश करने वाले हैं जिसका प्रवाव सभी बारा रासी के जातक पर देखने को मिलेगा इस समय राहू मीन रासी में रहने के साथ साथ रिवती नच्छत्र में विराजमान है और उत्रा भाद्रपद्र नच्छत्र में राहू आठ जुलाई को प्रवेश करेंगे जिसका असर जग जीवन सहित सभी बारा रासीों के जातक पर देखने को मिलेगा किसी रासी पर साकारात्मक तो किसी रासी पर नाकारात्मक पर भाव रहेगा तो चलिए इस रिपोर्ड में जानते हैं कि राहू के नच्छत्र परिवर्तन करने से किन रासी के जातक की किसमत बदल सकती है दरसल आयोद्या के जोतिस पंडित कलकी राम के मताबिक तीन रासियां ऐसी हैं जिसकी किसमत बदलने वाली है जिसमें ब्रिशा बतुला और ब्रिशिक रासी के जातक शामिल है